Hello everyone, welcome once again in my YouTube channel in AK career academy. तो देखिए, अभी हम लोग क्लास नाइन्थ के हिस्ट्री को पढ़ रहे हैं और इसमें अभी चौथा चैप्टर विश्व युद्धों का इतिहास पढ़ाया जा रहा है और इसमें आज हम लोग सेकेंड वर्ल्ड वार यानी द्वितीय विश्व युद्ध को पढ़ने वाले हैं। तो पिछले वीडियो में हम बता चुके हैं द्वितीय विश्व युद्ध के कारण को और आज हम लोग समझेंगे द्वितीय विश्व युद्ध के घटनाक्रम यानी द्वितीय विश्व युद्ध में कौन-कौन सी घटनाएं घटित हुई और फिर पढ़ेंगे द्वितीय विश्व युद्ध के कौन-कौन से इफेक्ट हुए यानी उसके रिजल्ट को, परिणाम को। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज कि द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत जो है 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को हुआ। और कैसे इसका शुरुआत हुआ तो देखिए, हुआ क्या कि जर्मनी के द्वारा, जर्मनी में जो उस समय नाजीवाद का स्थापना हुआ हो चुका था, तो उसमें हिटलर जो था वहां के नेतृत्व करने वाला, वह ज, आ, मतलब उसके द्वारा उन 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को पोलैंड पर आक्रमण सबसे पहले किया गया। और हम लोग पढ़े ही थे कि द्वितीय विश्व युद्ध से पहले भी मतलब एक गुट का निर्माण हो चुका था जिसमें एक तरफ से जर्मनी, इटली और जापान शामिल था, दूसरी तरफ पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया और फिर फ्रांस था और उसमें ब्रिटेन भी बाद में शामिल हुआ। तो देखिए यहाँ होगा क्या कि जब जर्मनी पोलैंड के खिलाफ युद्ध का घोषणा कर दिया तो चूंकि पोलैंड के पक्ष में जो देश थे वो अब जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा करेंगे। तो अब हुआ क्या कि 3 सितंबर यानी 2 दिन के बाद ही 3 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मनी के विरुद्ध, जर्मनी के विरुद्ध किया गया आक्रमण किसके द्वारा? जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा फ्रांस और ब्रिटेन के द्वारा किया गया। अब देखिए इससे और आगे बढ़े हम तो अब यहाँ पे हमें समझना है इस प्रकार द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत तो हो गई। दूसरे तरफ अगर बात किया जाए रूस का, तो ये जो रूस था ये किसी भी तरीके से द्वितीय विश्व युद्ध में पार्टिसिपेट होना नहीं चाहता था, इसलिए वह यह कोशिश करने लगा कि द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल जो देश है वो अगर कभी किसी कारण से आक्रमण कर दे रूस पर तो फिर अपने आप की सुरक्षा वो कैसे कर सके, इसकी पूरी कोशिश करने लगा। और इस उद्देश्य से रूस जो है ये सबसे पहले मतलब प्रयास किया कि तीन देश अपनी सुरक्षा के लिए, अपनी सुरक्षा व्यवस्था के लिए रूस तीन देशों से कांटेक्ट किया। और ये तीन देश कौन-कौन थे इसको आप देख लीजिए। तो एक कंट्री था इसमें जिसका नाम था एस्टोनिया, फिर दूसरा कंट्री था लैटविया और फिर इसमें जो तीसरा कंट्री है ये था लिथुआनिया। और इस तीनों देशों के विदेश मंत्री के साथ रूस संधि किया और संधि के, इस संधि के फलस्वरूप रूस के द्वारा इस तीनों देशों में अपना सैनिक तैनात कर दिया गया।
और रूस ने वादा भी किया कि इस तीनों देश के एकता और अखंडता पर इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, उसकी एकता और अखंडता बनी रहेगी। तो देखिए, इस प्रकार रूस अपने चारों ओर से मतलब सैनिकों को तैनात करना चाह रहा था ताकि कहीं से भी आक्रमण ना हो पाए। और अब ये रूस की कोशिश रहा कि फिनलैंड पर भी, फिनलैंड में भी अपनी सेना को तैनात करे फिनलैंड से, लेकिन ये फिनलैंड से सबसे पहले इस उद्देश्य से एक वार्ता किया और फिनलैंड से ये जो वार्ता चल रहा था, वार्तालाप बातचीत जो चल रहा था, ये बीच में ही भंग हो गया और वार्ता जो है ये भंग होने के फलस्वरूप यह फिनलैंड के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दिया और ये फिनलैंड से युद्ध करना शुरू कर दिया। अब होगा क्या कि समय होगा 12 मार्च 1940 को, जब फिनलैंड ये अपने आप का आत्मसमर्पण कर देगा, यानी युद्ध से हार मान जाएगा और हार मानकर फिनलैंड युद्ध से बाहर हो जाएगा, जिसके फलस्वरूप अब रूस के द्वारा जो भी बात कहा जाएगा, जो भी बात फिनलैंड के समक्ष रखा गया, फिनलैंड ने उसको स्वीकार कर लिया और इस प्रकार रूस ने अपनी सुरक्षा का पूरा इंतजाम कर लिया। अब देखिए, जहां तक बात है जर्मनी की, तो अब जर्मनी देखिए क्या करना स्टार्ट किया। जर्मनी ने, हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं कि जर्मनी फ्रांस और ब्रिटेन के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर ही दिया था। अब वह धीरे धीरे कुछ अन्य छोटे छोटे राज्यों पे भी आक्रमण करना शुरू किया। तो ये देखिए, सबसे पहले करेगा क्या, 9 अप्रैल 1940 की बात है, ये दो कंट्री पे आक्रमण कर दिया। एक कंट्री था नॉर्वे और दूसरा कंट्री था डेनमार्क। ये दोनों कंट्री पे आक्रमण किया। नॉर्वे और डेनमार्क पर आक्रमण करने के बाद जर्मनी जो था, ये अप्रैल में नॉर्वे और डेनमार्क पर आक्रमण किया था। ये क्या किया, जून 1940 ईस्वी में दो और कंट्री पे आक्रमण किया। एक तो था बेल्जियम और दूसरा था फ्रांस। अब देखिए, बेल्जियम को तो काफी आसानी से पराजित कर दिया, लेकिन फ्रांस से कुछ दिनों तक युद्ध चला और फ्रांस को भी पराजित कर दिया, जिसके फलस्वरूप बात है 22 जून 1940 को, 22 जून 1940 को फ्रांस ने आत्मसमर्पण कर दिया, यानी फ्रांस जो है युद्ध से बाहर हो गया। तो देखिएगा, फ्रांस अभी आत्मसमर्पण किया है, लेकिन फिर से बाद में एक बार शामिल होगा ये द्वितीय विश्व युद्ध में। अब इसके बाद और आगे चले तो फ्रांस के आत्मसमर्पण करने के बाद की बात अगर किया जाए तो देखिए 22 जून 1940 को आत्मसमर्पण किया है और इधर एक साल बाद यानी 22 जून 1941 की बात है, हुआ क्या कि ये जो जर्मनी है अब अब तक जो रूस बचने की कोशिश कर रहा था, प्रथम विश्व युद्ध से बाहर रहने के प्रयास कर रहा था, जर्मनी ने अब रूस पर भी आक्रमण कर दिया। और देखिएगा, रूस पर जब ये आक्रमण किया तो रूस के ये कुछ भागों को जीतते हुए और धीरे धीरे रूस के एक बड़े भूभाग पर यह कब्जा जमा लिया और आ, कुछ रूस के कुछ भूभाग पर कब्जा करने के बाद जब ये जर्मन सेना मास्को पहुँची, मास्को जो रूस की राजधानी है, तो मास्को जब पहुँचने के बाद रूसी सेना ने जर्मन सेना के साथ डटकर मुकाबला किया और मुकाबला करके रूसी सेना को पीछे भेजने में सफल रही। यानी रूसी सेना के ने डटकर मुकाबला किया, जिसके फलस्वरूप रूसी जर्मन जर्मन सेना को पीछे भागना पड़ा। अब देखिए, लेकिन फिर भी जर्मन सेना बाज नहीं आए। जर्मन सेना अब मास्को से पीछे लौटकर और फिर दक्षिणी रूस पर आक्रमण कर दिया। और दक्षिणी रूस में सामान्यतः अगस्त का महीना उस समय था, अगस्त 1942 को ये जो जर्मन सेना थी, ये रूस के एक जगह का नाम है स्टालिनग्राद, यहाँ आक्रमण किया। और फिर यहाँ पे रूस के साथ जर्मनी ने लगभग पाँच महीने तक लगातार युद्ध किया, पाँच महीने तक युद्ध चला। और फिर यहाँ इस युद्ध में रूसी सेना ने, स्टालिन के नेतृत्व में रूसी सेना ने जर्मन सेना को परास्त करने में सफल रही। यानी रूसी सेना के द्वारा जर्मन सेना को परास्त कर दिया गया, पराजित कर दिया गया इस पाँच महीने तक के लंबे युद्ध में। और इस प्रकार रूस जो है जर्मनी को पराजित करके और अपने आप को युद्ध से अलग कर लिया। अब देखिए, अब यहाँ युद्ध का दूसरा मोर्चा प्रारंभ होने वाला है और दूसरा मोर्चा किस रूप में प्रारंभ होगा इसको हम आपको समझाते हैं। तो देखिए, अब तक द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन अब अमेरिका भी द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल होने वाला है और अमेरिका जैसे ही शामिल होगा युद्ध की स्थिति फिर से बदलेगा। और देखिएगा द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका किस प्रकार शामिल होगा। अब बात है 7 दिसंबर 1941 ईस्वी की। इस समय एक घटना घटित हुआ और यह घटना जापान के द्वारा किया गया। जापान क्या किया कि अमेरिका का एक स्टेट है हवाई द्वीप, प्रशांत महासागर के तट पर, प्रशांत महासागर के बीच में अमेरिका का एक राज्य है जिसका नाम है हवाई द्वीप। और हवाई द्वीप में पर्ल हार्बर, पर्ल हार्बर नामक, आ, मतलब पर्ल हार्बर स्थित जो है अमेरिका का एक नौसैनिक अड्डा था। और फिर ये इस नौसैनिक अड्डा पर यानी पर्ल हार्बर पर जापान के द्वारा जबरदस्त हमला किया गया, यानी जापान इस पर हमला किया और जो अमेरिका का एक नौसैनिक अड्डा था। अब देखिएगा, यहाँ मतलब इसमें जब यह हमला किया तो हुआ क्या कि प्रशांत महासागर प्रशांत महासागर में अमेरिका का जो बेड़ा रखा गया था, अमेरिका के बेड़ा को मतलब बुरी तरीके से तहस नहस कर दिया गया, वो एकदम बर्बाद हो गया पूरा। और देखिए इसके तहस नहस होने के कारण, और चूँकि अमेरिका ने जापान को चेतावनी भी दिया था, वार्निंग भी दिया था, लेकिन फिर भी जापान ने अपनी कार्यवाही नहीं रोकी, जापान नहीं माना, जिसके चलते अब अमेरिका के पास जो ऑप्शन था उसका यूज़ किया। और अब अमेरिका का चूँकि काफी यहाँ पे नुकसान हुआ है, जिसके चलते अब अमेरिका ने जापान के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दिया। और अमेरिका जो था ये जापान के विरुद्ध युद्ध की घोषणा सात आठ दिसंबर, देखिएगा सात दिसंबर 1941 को ये पर्ल हार्बर पर आक्रमण किया है और अमेरिका थोड़ा सा भी वक्त नहीं लेता है, बहुत जल्द ही एक्शन करता है। तो ये क्या किया, 8 दिसंबर 1941 को जापान के विरुद्ध युद्ध का घोषणा कर दिया। और जैसे ही ये जापान के विरुद्ध युद्ध का घोषणा किया, अब युद्ध की स्थिति ही बदल गई। देखिएगा होगा क्या कि अब इसी बीच जर्मनी के तरफ से इटली भी शामिल हो गया। जर्मनी के जो पक्ष था उधर से इटली भी पार्टिसिपेट कर लिया और इधर जापान तो था ही। तो एक तरफ ये तीन कंट्री बने और दूसरे तरफ की अगर बात करें तो एक तो था इंग्लैंड पहले से, और फिर दूसरी कंट्री जो है यहाँ पे था फ्रांस, जो 1940 में आत्मसमर्पण कर दिया था। ये दूसरी मोर्चा में जब दूसरी मोर्चा का शुरुआत हुआ अमेरिका के शामिल होने के बाद, फ्रांस भी पार्टिसिपेट किया और फिर यहाँ रूस भी अब तक शामिल हो चुका था, because ये दिसंबर 1941 की बात है और रूस पर आक्रमण तो जर्मनी के द्वारा जून 1941 में ही कर दिया गया था, तो अब इसमें रूस भी शामिल हो गया था और फिर यहाँ अमेरिका था। और दूसरी चीज, जैसे ही अमेरिका द्वितीय विश्व युद्ध में भाग लिया, अमेरिकी महादेश के और भी कुछ प्रमुख देश थे जैसे कनाडा, मैक्सिको वगैरह जो कंट्री है जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के अंतर्गत आते हैं, वो भी इसका सहयोग करने लगे। और इस प्रकार इन सारे देशों ने मिलकर मुख्यतः जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा किया। और आ, मतलब अमेरिका जो है सबसे पहले तो 8 दिसंबर 1941 को जापान के विरुद्ध युद्ध की घोषणा किया था और उसके कुछ ही दिन बाद ये जर्मनी और इटली के खिलाफ भी युद्ध की घोषणा कर दिया और ये युद्ध जो है कंटिन्यू चलते रहा। अब देखिएगा इन सारे कंट्री ने मिलकर अब युद्ध करना जब शुरू किया तो इसके फलस्वरूप सामने ये देखने को आया कि 6 जून 1944 ईस्वी को जर्मनी की जो सेना थी ये परास्त हो गई, यानी जर्मनी की सेना पराजित हो गई। और इसके पराजित होने के बाद ये अब आगे 1945 ईस्वी में 7 मई 1945 ईस्वी में जर्मनी की सेना ने आत्मसमर्पण कर दिया, यानी जर्मनी की सेना युद्ध से बाहर हो गई। Because उस, आ, उसके पास अब उतनी शक्ति नहीं बची थी कि युद्ध में अपने आप को मतलब बनाए रख सके। अब देखिएगा, जर्मनी तो वापस आ गई और जर्मनी के आत्मसमर्पण करने से पहले ही इटली मित्र राष्ट्रों के साथ संधि कर चुका था। और वैसे भी इटली कोई युद्ध में इटली की सक्रियता कभी देखी नहीं गई, न, न ही प्रथम विश्व युद्ध में, न ही द्वितीय विश्व युद्ध में। तो इटली जो है पहले ही आत्म सॉरी पहले ही मित्र राष्ट्रों के साथ संधि कर लिया कि हमें युद्ध में नहीं रहना है। अब देखिए, और दूसरी तरफ जर्मनी भी आत्मसमर्पण कर दिया है। अब बच रहा है यहाँ पे जापान की मामला। देखिए जापान के साथ अब क्या किया जाएगा, क्योंकि जापान के कारण ही अमेरिका पार्टिसिपेट किया था युद्ध में। अब देखिए जापान के साथ होगा क्या, बात होगी 6 अगस्त 1945 ईस्वी का। तो देखिए अमेरिका के द्वारा काफी दर्दनाक, काफी मतलब बड़े हथियार का यूज किया जाएगा। और 6 अगस्त 1945 ईस्वी को जापान का एक शहर था जिसका नाम था हिरोशिमा। जापान के एक शहर हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 को एटम बम का इस्तेमाल किया गया, एटम बम गिराया गया। और यह एटम बम जो है अमेरिका के द्वारा जापान पर गिराया गया था। और फिर इस एटम बम के गिराने से इस हिरोशिमा का नामो निशान मिट गया। हिरोशिमा बुरी तरीके से, पूरी तरीके से हिरोशिमा समाप्त हो गया। और फिर इसके बाद तीन दिन बाद और 9 अगस्त 1945 ईस्वी को जापान के एक दूसरे शहर नागासाकी पर दूसरा एटम बम गिराया गया। और इस एटम बम के इस्तेमाल से अब जा मतलब केवल नागासाकी ही नहीं बल्कि जापान का लगभग अधिकांश भाग ध्वस्त हो गया। और ये एटम बम भी अमेरिका के द्वारा ही गिराया गया था। और विश्व में अब तक मात्र दो बार ही एटम बम का यूज किया गया है और वो दोनों जापान पर ही इस्तेमाल किए गए हैं। और उसका बैड इफेक्ट, उसका बुरा प्रभाव इतना अधिक है कि आज भी कोई देश किसी दूसरे कंट्री पे एटम बम गिराने की बात नहीं सोचता है। इससे न ही केवल जापान प्रभावित हुआ बल्कि अन्य देश भी प्रभावित हुए। बहुत सारे इफेक्ट्स अन्य देशों पे भी देखने को मिला। आप समझिए इतना अधिक ये खतरनाक था एटम बम का मतलब इफेक्ट जो है, जिसके चलते आज उसका इफेक्ट आज भी जापान में देखने को मिलता है कि वहां विकलांगता, जन्मजात विकलांगता के रूप में आज भी जापान में मतलब लड़के जो होते हैं वहां विकलांग जन्म लेते हैं, कोई अंधा, कोई बहरा, कोई लंगड़ा, मतलब पूर्ण रूप से विकसित बच्चों का जन्म नहीं होता है जापान में, because अभी भी एटम बम का वहां इफेक्ट है। और दूसरी चीज कि जब एटम बम गिराया गया था जापान में पहली बार हिरोशिमा पर, उस समय घड़ी भी, यानी जो वॉच होता है, घड़ी भी वहां बंद हो गई थी। और सबसे पहले जब एटम बम गिराया गया था उस समय समय हो रहा था दस बजकर दस मिनट। दस बजकर दस मिनट में एटम बम का इस्तेमाल सबसे पहले किया गया था और जब घड़ी भी बंद हो गया था। तो आप देखना, कभी घड़ी के शोरूम वगैरह में जाएंगे आप तो वहां देखिएगा कि जितने भी घड़ी लगे हुए रहते हैं शोरूम में, सब में दस बजकर दस मिनट ऑलरेडी सेव किया हुआ रहता है। और फिर जब आप घड़ी खरीदते हैं तो उसमें बैटरी डालते हैं और बैटरी डाल के फिर उसमें जो भी टाइम होता है आप उसको सेव करते हैं, लेकिन पहले से दस बजकर दस मिनट सेव हुआ रहता है। इसका रीजन ये है कि सबसे पहले दस बजकर दस मिनट में एटम बम गिराया गया था और इसलिए सेव करके रखा गया होता है कि पूरी दुनिया को ये बात याद रहे, पूरी दुनिया ये बात को याद रखे कि फिर से ऐसी घटना को दोहराया नहीं जाए कि घड़ी एक बार फिर बंद हो जाए। तो देखिए ये काफी दर्दनाक घटना था और ऐसी दो बार जब एटम बम का इस्तेमाल हो गया तब तो जापान की अर्थव्यवस्था बिल्कुल खराब हो गया और जापान अब खुद को भी नहीं संभाल सकता था। तो युद्ध में शामिल होना, युद्ध में बने रहना तो दूर की बात है। फलतः फलस्वरूप हुआ क्या कि 2 सितंबर 1945 ईस्वी को जापान ने आत्मसमर्पण कर दिया, यानी जापान भी युद्ध से बाहर हो गया। और हम लोग पढ़ ही चुके हैं कि जर्मनी 7 मई को भी को ही आत्मसमर्पण कर दिया था, इसके पहले ही इटली मित्र राष्ट्र से संधि कर लिया था और अब जापान भी आत्मसमर्पण कर दिया, यानी इस प्रकार द्वितीय विश्व युद्ध का भी अंत हो गया। अब आइए हम आपको समझाते हैं कि इस द्वितीय विश्व युद्ध के कौन-कौन से परिणाम हुए हैं। तो देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध के बहुत से परिणाम हुए हैं, जिसमें प्रमुख परिणामों की चर्चा यहाँ पे हम लोग करेंगे। तो सबसे पहली चीज कि जन धन की व्यापक क्षति हुई, यानी इस विश्व युद्ध में बहुत सारे लोग भी मारे गए और बहुत अधिक धन का भी अपव्यय हुआ। तो देखिएगा, इसको हम थोड़ा डीप में जाकर समझते हैं। आपको हम बता दें कि ये द्वितीय विश्व युद्ध जो था अब तक का, यानी पूरे इतिहास का सबसे भयंकर युद्ध है, अभी तक का सबसे मतलब भयानक युद्ध जो है द्वितीय विश्व युद्ध ही है।
और देखिए ये किस प्रकार भयानक है, because इस युद्ध में पाँच करोड़ से भी अधिक लोग मारे गए थे। पाँच करोड़ जी, पाँच करोड़ से भी अधिक लोग इस युद्ध में मारे गए, इस युद्ध में मर गए। और जिसमें से 2.2 करोड़ जो है, इसमें 2.2 करोड़ सैनिक शामिल थे मरने वालों में, और 2.8 करोड़ जो है यहाँ नागरिक, जो सामान्य नागरिक है वो इसमें शामिल है। अब यही अगर बात करें, जैसे मान लीजिए कि पोलैंड को काफी नुकसान हुआ था। पोलैंड जो कंट्री है कि अकेले पोलैंड से 60 लाख लोग मारे गए थे। और ये मतलब पाँच करोड़ से जब कंपैरिजन कर रहे हैं तो लग रहा है कि कुछ ज्यादा तो नहीं है पोलैंड के लिए, लेकिन ज्यादा इसलिए है because Poland की जनसंख्या काफी कम था और वहां 60 लाख लोग मारे गए। और आपको बता दें यह पोलैंड के जनसंख्या का लगभग 20% है, यानी पोलैंड के जनसंख्या का 20% लोग, 60 लाख लोग जो है वहां के मारे गए। वहीं सबसे ज्यादा नुकसान की आ, मतलब लोगों की मृत्यु की बात किया जाए तो रूस की है, यानी सोवियत संघ हम कह सकते हैं, because उसमें बहुत सारे कंट्री भी शामिल थे, जैसे हम लोग पढ़े थे एस्टोनिया, लैटविया, लिथुआनिया, ये सारे कंट्री जो है सोवियत संघ में शामिल थे। तो बहुत सारे देश थे, पंद्रह देश थे टोटल। सोवियत संघ को काफी नुकसान हुआ। सोवियत संघ से केवल दो करोड़ लोग जो है मारे गए थे और ये वहां की जनसंख्या का दस परसेंट हिस्सा था। वहीं देखा जाए तो जर्मनी से भी लगभग साठ लाख लोग मारे गए और ये जर्मनी के जनसंख्या का लगभग दस परसेंट ही था। तो सोचिए इतने इतने अधिक लोगों की मृत्यु जो है अलग-अलग देशों से हुआ है। और केवल लोगों की मृत्यु नहीं, केवल मानवीय संसाधन का ही नुकसान नहीं हुआ, बल्कि भौतिक संसाधनों का भी काफी नुकसान हुआ। और एक अनुमान के अनुसार बताया गया है कि द्वितीय विश्व युद्ध में कितना, मतलब कितने धन का नुकसान हुआ है, इस चीज का एक अनुमान लगाया गया। और अनुमान के अकॉर्डिंग बताया गया कि टोटल धनराशि का नुकसान जो है यहां पे हुआ तेरह खरब चौरासी अरब नब्बे करोड़, और ये रुपया नहीं बल्कि डॉलर। अब सोचिए तेरह खरब चौरासी अरब नब्बे करोड़ डॉलर, इतने अधिक राशि का अपव्यय द्वितीय विश्व युद्ध में किया गया है। ये काफी भारी रकम है, अभी इतना भारी रकम देखने में लग रहा है और ये लगभग 80 वर्ष पहले की बात है, तो सोचिए उस समय इतने राशि का क्या इंपॉर्टेंस होगा। तो इस प्रकार द्वितीय विश्व युद्ध का सबसे बड़ा परिणाम हम लोग देखें कि जन और धन का व्यापक नुकसान हुआ है। अब दूसरी चीज अगर बात किया जाए यहां तो हमें समझना है कि यूरो दूसरा इफ़ेक्ट पड़ा कि यूरोपीय श्रेष्ठता का अंत हुआ और साथ ही साथ उपनिवेशों का भी अंत शुरू हुआ। यानी अब तक यूरोप महादेश जो पूरे विश्व में सबसे श्रेष्ठ महादेश माना जाता था, इसकी श्रेष्ठता का अंत हो गया, क्योंकि यूरोप महादेश के जो प्रमुख कंट्री पार्टिसिपेट किए थे द्वितीय विश्व युद्ध में, उनकी अर्थव्यवस्था काफ़ी खराब हो गई। तो यूरोपीय श्रेष्ठता का अंत हो गया और जो यूरोपीय देश अफ्रीका और एशिया महादेश में छोटे छोटे उपनिवेश स्थापित कर रखे थे, अब अपने उपनिवेशों में अपने आप को, देखिए द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ही उपनिवेशों में भी मतलब क्रांति की एक तेज लहर सामने आई, जिसके फलस्वरूप यूरोप के देश उपनिवेशों को बनाए रखने में असफल रहे और बहुत सारे देश, जैसे आपको हम बता दें, भारत भी 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर समाप्त, उन्नीस में भारत भी आजाद हो गया। वहीं अगर बात करें हम तो श्रीलंका, वर्मा, मलाया, हिंदेशिया, ठीक है, वही मिस्र भी पहले गुलाम उपनिवेश कंट्री था। तो ऐसे बहुत सारे देश जो है स्वतंत्र हुए, यानी उपनिवेश से इन्हें मुक्ति प्राप्त हुआ। अब सोचिए, अगर सेकेंड वर्ल्ड वार नहीं हुआ रहता तो यूरोप के जो कंट्री इन्हें उपनिवेश बनाए थे, इन्हें तो छोड़ते नहीं, और चूँकि उनकी स्थिति कमजोर नहीं हुआ रहता, जिसके चलते इन देशों को इतनी जल्द सफलता नहीं मिलती और इतना जल्द स्वतंत्रता प्राप्त नहीं हुआ रहता। अब और आगे चले तो देखिए, इसमें कहा जाता था कि इंग्लैंड का सबसे बड़ा साम्राज्य था, यानी इंग्लैंड का दूर दूर तक उपनिवेश कंट्री स्थापित थे। और ऐसा माना जाता है कि इंग्लैंड जो है, पहले माना जाता था कि इंग्लैंड में कभी सूरज नहीं डूबता था, यानी इंग्लैंड में कभी सूर्यास्त नहीं होता था, ऐसा पहले माना जाता था। लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इंग्लैंड में सूरज डूबने लगा। इसका मतलब समझना, इसका मतलब समझ में नहीं है कि भाई क्या कहा जा रहा है यहाँ पे। तो देखिए, यहाँ कहने का मतलब यह है कि आप सोचिए खुद से कि जब मतलब विश्व के एक कोने में सूर्योदय होता है तो दूसरे कोने में सूर्यास्त होता है। तो एक कोने में जब सूर्योदय हुआ तो और जब दूसरे कोने में, जैसे सोचिए आप खुद से कि इंग्लैंड में जब सूर्यास्त, रियल बात ये नहीं है, इंग्लैंड में सूर्यास्त होता था, इंग्लैंड में सूरज डूबता था, लेकिन जब इंग्लैंड में सूरज डूबता था उस समय जिस क्षेत्र में सूर्य, किसी ना किसी क्षेत्र में उस समय तो सूर्योदय जरूर होगा। जब इंग्लैंड में सूरज डूबा तो किसी दूसरे क्षेत्र में सूर्यास्त, सॉरी फिर से समझिए इसको, इंग्लैंड में सूरज नहीं डूबता था, इसका मतलब यह नहीं है कि इंग्लैंड में कभी सूर्यास्त होता ही नहीं था। देखिए, कहने का मतलब यहाँ पे यह है कि जब इंग्लैंड में सूरज डूबता था उस समय कहीं ना कहीं तो सूर्यास्त, सूर्योदय होता होगा। तो जहाँ सूर्योदय होता होगा उस, उस क्षेत्र के भी आसपास में इंग्लैंड के उपनिवेश कंट्री जरूर थे। विश्व के कोने-कोने में इंग्लैंड के गुलाम देश थे। आप सोचिए कि इस, अ, इंग्लैंड में ना सूर्यास्त हो गया, लेकिन इंग्लैंड का जो साम्राज्य दूर दूर तक फैला हुआ है वहां तो सूर्योदय हो गया ना। तो इस पर्पस से, इस उद्देश्य से कहा जाता था कि इंग्लैंड में कभी सूरज नहीं डूबता था। लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इंग्लैंड के सारे उपनिवेश आजाद होते गए, जिसके चलते अब कहा गया कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यूरोप, इंग्लैंड में सूरज भी डूबने लगा। आपको हम बता दें अब इसके बाद नेक्स्ट कारण के बारे में, तो देखिए इंग्लैंड के शक्ति का ह्रास हुआ, यानी इंग्लैंड की शक्ति में काफी कमी आई और दूसरी तरफ अमेरिका और रूस की शक्ति में वृद्धि हुआ। आप समझिए, प्रत्यक्ष रूप से जर्मनी, इटली और जापान ये प्रत्यक्ष रूप से पराजित हुए थे, यानी डायरेक्टली दिख रहा था कि इनकी हार हुआ है, ये बेचारे पराजित हुए हैं। लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से युद्ध में रूस, फ्रांस और इंग्लैंड जैसे देशों का भी मतलब पराजय हुआ था अप्रत्यक्ष रूप से। कहने का मतलब क्या कि इन देशों का भी काफी अधिक नुकसान हुआ था, तो इसको भी हम पराजय के रूप में यहां करें, यानी अप्रत्यक्ष रूप से इन देशों का भी पराजय हुआ था। अब देखिए यहां आगे चले तो चौथा इफेक्ट हमें देखने को मिला। प्रथम विश्व युद्ध के बाद जिस प्रकार राष्ट्रसंघ का स्थापना किया गया था पूरे विश्व में शांति व्यवस्था कायम करने के लिए, वैसे ही द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1945 ईस्वी में ही फिर से विश्व शांति कायम करने के उद्देश्य से, पूरे विश्व में शांति बनाए रखने के उद्देश्य से एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन का स्थापना किया गया, जिसका नाम है यूएनओ, यानी यूनाइटेड नेशनल ऑर्गेनाइजेशन। इसको हम हिंदी में कहेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ। और इस, अ, यूनाइटेड नेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है ये एक ऐसी संस्था थी, एक ऐसा संगठन था जो इस बात को ध्यान में रखकर कार्य करता था कि फिर से किसी अन्य देशों में युद्ध की शुरुआत नहीं हो, बल्कि शांति हमेशा बनी रहे। और इसके बहुत से संस्थापक सदस्य देश बने और धीरे-धीरे अस-, आ-, मतलब जैसे जैसे समय बीतते गया बहुत सारे देश इसके सदस्य बनते गए। अब देखिए इस हिस्ट्री में एक चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे, शांति व्यवस्था का प्रयास जिसमें अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के बारे में हमें अध्ययन करना है, तो उसमें यूएनओ के बारे में यानी संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में डीप में स्टडी करेंगे। एक अकेला क्लास, एक अकेला वीडियो होगा संयुक्त राष्ट्र संघ पे। तो आगे के चैप्टर्स में हम लोग इसको डीप में पढ़ने वाले हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां देखिए कि एक लास्ट इफेक्ट की बात करते हैं, विश्व में गुटों का निर्माण शुरू होगा। तो देखिए विश्व में गुटों का निर्माण कैसे शुरू हुआ? विश्व जो है दो गुटों में बट गया और इसका दो गुट कौन-कौन बना? एक गुट बना साम्यवादी, एक गुट जो है साम्यवादी विश्व कहलाया और दूसरा गुट कहलाया पूंजीवादी विश्व। और देखिए यहां पे जो साम्यवादी विश्व है इसका नेतृत्व, इसका नेतृत्व रूस के द्वारा किया जा रहा था, सोवियत रूस के द्वारा। और जो पूंजीवादी विश्व था इसका नेतृत्व संयुक्त राज्य अमेरिका कर रहा था। आया समझ में? और एक और धीरे-धीरे एक और खेमा, यानी दो खेमों में विश्व तो बट ही गया था, एक और तीसरा खेमा भी सामने आया और ये था मतलब गुट निरपेक्ष, गुट निरपेक्ष राज्यों के रूप, गुट निरपेक्ष राज्यों के संघ के रूप में तीसरा खेमा भी जो है सामने आया। और इसमें कौन-कौन देश पार्टिसिपेट थे, इसमें कौन-कौन देश शामिल थे? तो देखिए जो नवोदित यानी जो नए-नए स्वतंत्र हो रहे थे देश, वो इसमें शामिल हुए और ये मुख्यतः विकासशील देश थे जो तीसरे खेमे में शामिल हुए। तो आ, ये समझ में आ गया। अब देखिए तो इस प्रकार द्वितीय विश्व युद्ध का न ही केवल उसमें भाग लेने वाले देश को आ, मतलब देश पर प्रभाव पड़ा, लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध ने समस्त विश्व को प्रभावित किया। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने द्वितीय विश्व युद्ध के घटनाक्रम और द्वितीय विश्व युद्ध के परिणाम को समझे और ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, थोड़ा सा लॉन्ग था लेकिन आप लोग इसको बढ़िया से क्लियर करने की कोशिश कीजिए। वीडियो को दो तीन इंस्टॉलमेंट में देखिए, अगर क्लियर नहीं हो रहा तो पहले थोड़ा सा इसका पार्ट देखिए, उसको लिखने की कोशिश कीजिए, फिर थोड़ा सा देखिए, उसको लिखने की कोशिश कीजिए और पूर्णतः इसको समझने का प्रयास कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही और अगले वीडियो में हम आपके आ, आपको मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ, जो है नाजीवाद, जिसमें हम लोग हिटलर के उत्कर्ष के बारे में, हिटलर ने नाजीवाद का गठन जर्मनी में कैसे किया था, उसके बारे में हम लोग अगले चैप्टर में पढ़ने वाले हैं।